जीवन वो नहीं है जो हमें मिला है, जीवन वो है जो हम बनाते हैं, सक्ति चाहिए तो ज्ञान हासिल करो और सम्मान चाहिए तो चरित्र अच्छा करो, ताकत की जरुरत तभी होती है जब कुछ बुरा करना हो, वरना दुनिया में सब कुछ पानी के लिए प्रेम ही काफी है, कुरोद को प्यार से, बुराई को अच्छाई से, स्वारती को उदारता से, और जूटे वेक्ती को सच्छाई से जीता जा सकता है कुछ पाना है तो खुद फर बरोसा कीजिए, सहारे कितने भी अच्छे और अच्छे क्यू ना हो, एक दिन साथ छोड़ ही जाते है हमारा मन ही सब कुछ है, जैसा हम सोचते है, वैसा ही बन जाते है पर मात्मा कभी किसी का भाग्य नहीं लिखता, जीवन के हर कदम पर हमारी सोच, हमारा बेहवार और हमारा कर्म ही हमारा भाग्य लिखते है जिस दिन हम ये समझ जाएंगे की सामने वाला गलत नहीं है, सिर्फ उसकी सोच हमसे अलग है, उस दिन जीवन से सब दुख समप्थ हो जाएगा जीवन मिलना भाग्य की बात है मिर्तु होना समय की बात है पर मिर्तु के बात भी लोगों के दिलों में जीवित रहना ये कर्मों की बात है आप अपना भविश से नहीं बदल सकते है लेकिन आप अपनी आदतों को बदल सकते है क्यूंकि बदली हुई आदते ही आपका भविश्य बदलेगी जिसने अपनी इच्छावों पर काबू पा लिया उस मनुस्ये ने जीबन के दुखों पर काबू पा लिया परिवर्तन से डरे नहीं आप कुछ अच्छाख हो सकते है लेकिन आप कुछ बहतर भी पा सकते है कोई मेरा बुरा करे वो कर्म उसका मैं किसी का बुरा ना करूँ ये धर्म मेरा अपनी उम्र और पेशे पर कभी घमन मत करना क्यूंकि जो चीजे गीनी जा सके वो यकिनन खतम होती है फिर से पर्यास करने से कभी मत घबराना क्यूंकि इस पर सुर्वात सुनने से नहीं अनुभव से होगी कुरत को पाले रखना गरम कोईले को किसी और पर फेकने की नियत से पकड़े जाने के सामान है इसमें आप भी जलते है खुशियों का कोई रास्ता नहीं खुश रहना ही रास्ता है हजारों सब्दों से अच्छा वो एक सब्द है जो सांती लाता है अतित पर ध्यान मत दो भविश्य के बारे में मत सोचो अपने मन को बर्तवान छण में केंद्रित करो संक एक ला इलाज बिमारी है ये अच्छे से अच्छे रिष्टे और दोस्ती को भी दीमक की तरह चार जाती है स्वास्त सबसे बड़ा उपहार है संतोस सबसे बड़ा धन है वफादारी सबसे बड़ी संबंध है इच्छाओ का कभी अंद नहीं होता अगर आपकी एक इच्छा पूरी होती है तो दूसरी तुरन जनम लेती है कोई तुमारे कंदे पर हाथ रखता है तो तुमारा होशला बढ़ता है पर जब किसी का हाथ कंदे पर नहीं होता तुम अपनी सक्ती खुद बन जाते हो और वही सक्ती इस्वर है तीन चीजे लंबे समय तक नहीं रह सकती सूर्य, चंद्रमा और सत्य अपना रास्ता स्वयम बनाए क्यूंकि हम अकेले पैदा होते है और अकेले ही मिर्दु को प्राप्त होते है इसलिए हमारे अलावा कोई और हमारी किस्मत का फैसला नहीं कर सकता जूट का कोई भविश्य नहीं वो आपका आज सायत सुकत करे पर कल तो बिल्कुल नहीं मन का जुकना बहुत जरूरी है केबल सर जुकाने से भगवान नहीं मिलते बहुत ज्यादा भरसा मत करो बहुत ज्यादा प्यार मत करो बहुत ज्यादा उम्मित मत करो ग्यानी वेक्ती कभी नहीं मरते और जो ना समझ है वो तो पहले से ही मरे हुए है